इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुश्प्रभाव के लिए जिम इस दवा को डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अब धी मे लें। यदि आप इस दवा की एक खुराक लेना भूल जाते हैं तो जैसे ही आपको याद आए, इसे लें। अगर आप बहतर महसूस कर रहे हैं तो भी इलाज का कोर्स पूरा करें। यह जरूरी है कि अ चक्कर आ सकते हैं और नींदा सकती है, इसलिए ड्राइब न करें या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान देने की आवर्श्यक्ता हो जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है। इस दवा से वजन बढ़ सकता है और इसे नियंत करने के लिए आपको संतुलित आहार लेना चाहिए और नियमित रूप से व्यायाम करना चाहिए। यदि आप मूड या व्यवहार में कोई असामान्य परिवर्तन, नए या बिगरते अवसाद या आत्मगाती विचारों का विकास करते हैं, तो आपको अपने डॉक्टर को सूचित करना चाहिए। इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आप किड्नी या लिवकी बीमारी से पीडेत हैं। आपके डॉक्टर को आपके द्वारा ली जा रही अन्य सभी दवाओं के बारे में भी पता होना चाहिए क्योंकि इन में से कई इस के काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। यदि आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर को सूचित करें। जैसे मूड में बदलाव, नीन की समस्या और ठकान को कम करता है। ऐसा माना जाता है कि यहक्षति ग्रस नसों और मस्तिष्क के माध्यम से यात्रा करने वाले दर्द संकेतों में हस्तक्षिप करके काम करता है। इसमें पोशक तत्वों की खुराग भी शामिल है जो तंत्र लगते हैं इसलिए आपको इसे नियमित रूप से लेने की आवश्यक्ता है, भले ही आपको लगे कि यह कोई अच्छा काम नहीं कर रहा है। एक बार आपके लक्षन चले जाने के बाद भी आपको तब तक दवा लेते रहना चाहिए जब तक कि आपका डॉक्टर आपको ब प्रामर्ष करें यदि वे बने रहते हैं या यदि आप उनके बारे में चिंतित हैं। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, क्रश या तोड़े नहीं। जी बी उन्तीस टोटल टेबलेट भोजन के साथ या बिना भोजन कि ये इसे लिया जा सकता है। लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।